अपनी फैमिली को अच्छा फ्यूचर देने के लिए आदमी हमेशा पैसो के बीचे भागता रहता है पर अगर इस भागदोर्ण में फैमिली बरबात हो जाए तो फिर क्या होगा हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको नेस्ट ये 2020 की एक हॉलिवड ड्रामा मूवी एक्स्प्लिन करने वाला हूँ ये मूवी हमें बहुत ही ब्यूटिफुल सा मैसेज देखा जाती है तो अन तक इस वीडियो को ज़रू देखिएगा तो भी नगजदेरी के एक्स्प्लिन्शन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन गारेक्टर रोरी को देखते है रोरी बहुत सालों पहले इंगलंड चोड़कर अमेरिका आया हुआ था रोरी एक स्टार्ट ब्रोकर है वो अपने काम में बहुत ही अच्छा था इस वज़े से वो बहुत ही रीच था आजकल उसके नियॉयोक के आफिस में कुछ प्रॉलम चल रहे थे तो इस वज़े से शायद उसके पैसे आना बंद हो जाएगा तो इस वज़े से ओवरीर था उसने फिर से अपने इंगलंड के आफिस में कॉल लगया और उसे जॉब देने के लिए फिर से वापस लेने के लिए रेडी थे यह फोन कॉल पर वो बात करता है इसके बात उसने अपने वाइफ को उठाया अपनी वाइफ के साथ उसके दो बच्चे भी है, एक बेटी और एक बेटा इनकी फैमिली बहुत ही प्यूटिफूल थी, सब कुछ बहुत ही सही चल रहा था रोरी अपने बच्चों के साथ एक साथ ब्रेकफास्ट करता, उन्हों स्कूल छोड़ देता उसके वाइफ ऐलिसन को हॉर्स राइडिंग का बहुत शोग है, तो इस वज़े से एक जगा अपर हॉर्स राइडिंग टीचिंग का काम करती है ये पूरी फैमिली एक दुसरे को बहुत सारा टाइम देती है रोरी को अभी-अभी ये उपरिचुनिट आए तो एलिसन से एक दिन वो बात करता है उस कहता है, आज कल मेरे पास तो पैसे है, पर थोड़ी देर में ये पैसे आना बंद हो जाएगा मुझे फिर से इंगलंड जाना है, वैसे भी रोरी की मदर इंगलंड में थी रोरी कहता है, मुझे बहुत बड़ी opportunity मिलिया अगर मैंने इसका सही से फाइदा उठाया, तो पूरी लाइफ में हमें कुछ भी करने की जरूत नहीं पड़ेगी ये सब बात सुनकर एलिसन भी इस पर सोचने लग जाती है इसके बारे में उसने अपनी मदर से बात की, इसकी मदर कहती है बहुत सारे लोग को कंट्री छोड़ कर जाने का कभी भी चांस ने मिलता तुम्हें जाना चाहिए, अपनी लाइफ एंजॉय करनी चाहिए वेसे भी वो सही कह रहा है, वो इसकी मदर भार रहती है शायद इस कंट्री में वो अकेला फिल करता है एलिसन को भी अपनी मदर को छोड़ कर जाना जरा बुरा लग रहा था वो मजा करती है, मैंने कभी इमेजीन नहीं किया था कि मैं तुम्हें भी मिस करूँगी एक नटखट बच्ची की तरह इसके बाद अलिसन और बच यहीं इंग्लेंड आके रोरी अल्डेडी वहाँ पर पहुच गया था और एक पैलेड जैसा गर उसने अल्डेडी रेंड कर लिया है वो उक्साइटड होकर सारा घर उन्हें दिखाता है यह एक्च्छल में बहुत ज़ादा बड़ा था यही बात अलिसन उसे बताती है रोरी कहता है तुम्हें वरी करने की कोई भी ज़रुवत नहीं है जरा आगे तो देखो यहाँ पर बड़ा सग्राउंड है यहाँ पर तुम खुद की होर्स राइडिंग कर सकती हो खुद की एकेडमी खोल सकती हो रोरी ने एलिसन को एक रोप भी गिव्ट दिया इसके बाद नेकसें में रोरी को उसके ऑफिस में हम देखते है जिस तरीके से रोरी डारेक्ली क्लाइन से बात कर रहा था यह उसके बोस को बहुत अच्छा लगा बोस फिर उसे एक important meeting में लेकर गया इसमें रोरी कहता है अमेरिका में हर लोग ऐसा वानता है को कुछ भी पा सकता है यह बड़े सबने देखते है हमें इंगलेंड में भी यही सबने लोगों को दिखाने है इस country को हमें आगे लिकर जाना है यह जो रोरी का माइंड से change हो गया था एक company को बहुत अच्छा लगा रात में सारी family मिलकर dinner करते बच्चों को अपने school में adjust होने के लिए ज़रा time लग रहा है रोरी अपने बेटे Benjamin से बुछता है तुम्हें school कैसा लग रहा है Benjamin कहता है कि ठीक है पर रोरी ने कहा कि वो यहां का best goal है पर रोरी इस पर बहुत ही proud था अगली दिन रोरी ने ऐलिसन के लिए personal horse buy कर कर ला है ऐलिसन अब बहुत कुछ थी एक साथ intimate हो जाते है आज रात फिर यह दोनों party पर गए party में जब भी रोरी जिससे भी बात करता है तो वो बहुत ही अमीर है इस तरीके से उसे जताने की आदध होती है उसने नियॉक में सब को sale कर दिया था पर फिर भी वो लोग को कहता है कि मैं नियॉक में अपना paint house हमेशा रखूंगा वो बहुत ही beautiful city है ये सब बात है अलिसन को इसकी अच्छी नहीं लगती है पर फिर भी वो ignore करती है party में रोरी के boss ने अलिसन से बात की ये दोनों couples के बारे में बात कर रहे थे रोरी का boss कहता है जब हम किसी से शादी करते हैं तो उनके अच्छा यूग के साथ उनकी बुराया भी हमें accept करनी परती है एक की person में हम सारी चीस perfect नहीं पा सकते आज कल की couple सब कुछ एक की साथ पाना चाते तो इसी वज़े से शायद divorce इनका होता है अलिसन को लगता है कि एक perfect partner desire करना ये कोई गलत बात ने party से घर पर आने के बाद एलिसन रोरी से बात करती है कहती कि यहाँ पर कितनी ज़ादा formality करनी पड़ती है एलिसन को लग रहा था कि इंग्रेंट बहुत ही pretentious है नुई यॉक में इस तरीके का pretend लोग नहीं करते थे एलिसन हमेशे ज़रा लेट उठती है तो बच्चों को स्कूल में भीजने के लिए उज़रा लेट हो जाती है नेक्सिन में हम देखते है कि रोरी अपने बॉस के पास आया हुआ था वो गयता है मेरे पास एक बहुत ही बड़ी offer है एक नुई यॉक की company से में बात कर रहा था वो अपनी firm करने में बहुत जादा इंटरस्ट है अगर इडिल कंप्लीट होगे तो रोरी को इससे बहुत सारे पैसे मिलेंगे उसे फिर से कभी भी काम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी इसके लिए बहुत ही excited था और अपने बॉस को बहुत ही अच्छे अच्छे चीज़े बताता है बॉस कहता है क्या तुमने मुझे हायर किया क्योंकि मैं तुम्हें प्रॉफिट कमा कर दे सकूँ बेस्ट वे कंपनी सेल करना ही है बॉस को भी आइडिया अच्छा लगा था तो मीटिंग में करा सेट करते है आज रात रोरी ने अपने फ्रेंज के साथ मेल कर सेरिवरेट क किया ऐलिसन के होस राइडिंग के जगा बर एक स्टेबल बन रहा था पर वो बनाने वाले वरकर्स कुछ दिनों से काम परने आए तो उन्हें कॉल करती है उन वरकर्स ने का कि हमें कोई भी पैसे नहीं मिले है जो चेक हमें रोरी ने दिया था यह बाउंस हो गया है ऐलिसन को ने से चले गया इसनन को वरी करने से मना किया कैता औरहस के आएंड में मुझे बहुत बड़ा चेक दो कुछ भी मत करो रात में उसका मूर ठीक करने कि लिए उसे वहापर डिनर करने के लिए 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 सबस estado दिन आर तो में कुछ भी आर्डर कर सकती हूं उसने बहुत प्रदी एक्सपेंसिव शैंपेन और की रोरी को हमेशा लगता है कि अलीसन को शैंपेन के बार में कुछ भी पता नहीं है पर वो कैसे भी हो फिर भी वो पूरी बॉटल बाय कर लेती है अगली दिन रोरी ने अलीसन से कुछ पैसे मांगे अलीसन ने उसे चुपा कर गए थे तो रोरी को रोम के बाहर जाने के लिए गए दिया रोरी को इस पर गुसा आगया आज जब वो हॉर्स राइडिंग कर रही थी तो उसको हॉर्स अच्छे से रिस्पॉंड नहीं कर रहा था उसने फिर भी अपने हॉर्स को एक्जॉस्ट कर वाया तो इस वज़े से नीचे पड़ेगा वो फिर हॉस को जादा तकलिफ ना हो इसलिए उसे शूट कर देता है ऐली सन बहुत रोई इससे के पैरलेल में हम देखते हैं रोरी की कमपनी को सेल करने की जो डील चल रही थी इसमें कोई भी कॉंटक हो नहीं पा रहा था इसके बारे में उसने जाकर अपने से बात की तो बॉस कहता है यह डील में नहीं करने वाला बॉस ने अपनी कमपनी जिस तरीके से क्रियेट के थी उसकी लेगसी को वो न्यू कमपनी पूरी तरीके से मिटा देती यह उसे नहीं चाहिए था इस बात पर रोरी बहुत ही गुसा हो जाता है वो कहता है कि तुम पैसो के बारे में सोचते हो तुम बहुत ही टैलेंटेड हो तुम्हें प्रॉफिट कैसे कमाना है यह पता है पर तुम्हें इस तरीके से एक जगा पर स्टेबल रहना भी सिखना चाहिए अलीसन ने जब अपने बेटे को बताया कि उसके होस की डेथ हो चुकी है तो उसे ब पर रोरी ने अपनी मदर से कोई भी कॉंटेक नहीं रगा था उसकी मदर को ये भी नहीं पता कि रोरी ने शादी की है उसकी बच्चे भी है वो अपनी फैमिली की फोटो दिखाता है वो अपनी मदर को कह रहा था तुम अगर चाहो तो हमारे पास आकर रह सकती हो उसकी मद पर दोपने का कि मुझे आप तुमारे बारे में कुछ भी पता नहीं है वो डारेक्टली उसके साथ आकर नहीं रह सकती वो फिर भी इसके बारे में सोचने वाली है रोरी अपनी मदर पर जारा गुसा हो गया था क्यूंकि अपनी लाइफ में अपनी मदर को इन्वाइट कर र कि शायद उस आदमी ने मुझे फॉल्टी होस दिया अलीसन को सिंपती दने के बावजुद उस आदमी पर ही गुसा हो गया अलीसन ने अल्रेडी उस होस को बरी कर दिया था तो इस पर भी गुसा हो जाता है रोरी कहता है मैं उस पर टेस्ट कर सकता था जिस आदमी ने रोरी कहता है कि आफकोस मैं वैसाओ, ये जो सारी चीजे मेरे पास है, इस पर मैं बहुत प्राउड हूँ, इस सब कुछ मैं डिजर्व करता हूँ, मुझसे मिलने के बाद तुम्हारी कोई भी आउकाद नहीं थी, तो अपने डॉटर के साथ एक सड़े हुए अपार्मेंट म करना स्टार्ट कर दिया, आज कर आली सन के बाद भी पैसे नहीं, तो पास के फारम में वो कुछ काम ले लेती है, उसे बेंजामेन के स्कूल से कॉल आए, तो बेंजामेन ने किसी को मारा हुआ था, वो जब उसे लेने के लिए गी तो बेंजामेन रोने लगता है, वो कहता ब्दटाए मुझे बड़े बच्चे बुली कर रहे थे अगर तुम्हार साथ ऐसा हो रहा था तुमने मुझे क्यों नहीं बता है बेंजमीन कहता है मुझे बता है कि तुम्हारे और फियाधर के बीश में छकड़ा चल रहा था रहा devo बातर तुम्हें और और कर वहाना नहीं को भी लेकर जाता है इस डिनर पर भी हो जदा रहा था कि वो बहुत ही रीच है वो एक प्ले के बारे में बता रहा था एलिसन सब चीजों से तंग आ चुकी थी तो इस बात पर वो हज देती है कहती है मेरे हस्बन ने कभी भी ठेटर में पाव भी नहीं रखा वो फिर गुस् आओ गया एलिसन गाड़ी लेकर चली जा चुकी थी तो रोरी को एक क्याब लेनी परती है कैबी उससे बुझता है तुम काम क्या करते हो रोरी ने कहा कि मैं प्रिटेंड करता हो कि मैं अमीर हूं कैभी बुझता है कि ऐसा क्यों करते हो तो रोरी कहता है कि मुझे पता नही उसने का कि एक बार मेरे पास बहुत सारे पैसे थे One Million Dollar मुझे लगा कि ऐसे ही पैसे मेरे पास हमेशा आते रहेंगे पर अब मेरे पास कुछ भी नहीं पूरी पुछता है कि तुम्हारे बच्चे है रोरी ने का कि हा दो बच्चे है तो कैवी नहीं कहा तुम्हें लाइफ में और कुछ भी नहीं चाहिए सब कुछ खोने के बाद भी तुम्हारे पास बहुत सही चीज़े है हम इस वर्ल्ड में आएं तो हमारे बच्चों के लिए ही वो बुशता है कि क्या तुम अच्छे फादर हो रोरी ने कहा कि अफकोस मैं अच्छा फादर हूँ मैं कभी भी उन पर हाथ ने उठा था उन्हें जो भी चाहिए ये सारी चीज़े लेकर देता हो कैवी कहता है ये चीज़े तो बहुत ही बेसिक है इससे तुम अच्छे फादर नहीं बनते तुमें अब अपनी लाइफ को सही से ट्रैक पर लाणा पड़ेगा एक जॉब ले लो थोड़ी से पैसो के लिए तुम काम कर सकते हो पर फिर भी अपने फैमिली को तुम खो नहीं सकते है तुमें एक्छुली क्या चाहिए ये तुमें पता होना चाहिए रोरी को सही में उसे क्या चाहिए इसके बारे में कोई भी आइडREE नहीं था ケवी ने अपनी कार रोक थी और हो कहता है अब यहां से निकल जाओ उसे पता था कि रोरी के पास कोई भी पैसे नहीं है रोरी कहता है घर पर पोस्नी के बाद में तुम्हें पे करता हूँ तो पार्टी करजे से बहुत जादा डर्टी हो गया था वो जाकर बेंजमीन को ढूंटी है तो बहुत दरा हुआ था उसने उसे सहारा दिया बाहर एलीसन ने अपने होस को बरी किया था तो उसके उपर की मिट्टी बाजू हो जाती है इस बात से बहुत डिस्टर हुए वही बहुत रोई यह देखके उसकी बेटी भी उसे सहारा देखती है बेंजमीन को घर पर लेकर आए उसके लिए ब्रेकफास बनाया थोड़ी देर में रोरी भी चलता चलता घर पर पहुच जाता है सारे लोग ब्रेकफास कर रहे थे रोरी ने का मैं सब कुछ ठीक कर दूँग उसके पास जो एक फैमिली है उसके खोना नहीं जाता पर अभी भी उपैसों के बारे में बात कर रहा था कि मैं ऐसा करूँगा हम यहाँ वर जाएंगे मैं अपनी खुद की कमपनी खुलूँगा यह सब बाते सुनकर एलेसन उसके पास जाती है उसे चेर पर बिठाती है औ अपनी फैमिली को खोना नहीं चाहता अलीसन ने जिस तरीके से उसे ब्रेकवास के लिए इन्वाइट किया एक सहारा दिया जिसे उसने भी उसे माफ कर दिया है उसकी बेटी भी उसे हग कर दिया यह फैमिली हमेशा एक दूसरे को सहार देकर सपोर्ट करते रहेंगे इसे क के साथ पूरी फैमिली ब्रिक्फास्ट करते हुए एक ब्यूटिफुल से सीन पर इस मुवी का एंड होता है यह मुवी हमें बता कर जाती है कि एक्च्वल में लाइफ में इंपॉर्टेंट कहा है जो है हमारी फैमिली इसे एक मैसेश के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं मैं बहुत सारे मुवीज लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इंडिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक मुवीज के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया